जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Gaotak Rojgar Study पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आप सभी के लिए बहुत ज़रूरी सूचना है, क्योंकि आईटीआई टेक्नीशियन के जितने भी छात्रों के यहाँ पर कमेंट आ रहे थे कि सर Trade Test जो है वो कब तक होने वाला है, कितने दिन यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं और ऑफिशियल अपडेट आपके लिए क्या है। तो फ्रेंड्स, ऑफिशियल अपडेट आप सभी के लिए ये है कि आपका जो वेबसाइट है वो अब आप ओपन करेंगे तो वो सत्ताईस तारीख तक के लिए ओपन नहीं होगा, उस पर वर्किंग चल रहा है आपका, वहाँ पर अब आपको कोई भी लिंक एक्टिव नहीं दिख रहा होगा। एडमिट कार्ड कब तक जारी होंगे, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, तो सारी डिटेल देने वाला हूँ। और फ्रेंड्स, जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर Trade Test को लेकर के इंतजार कर रहे थे कि सर देखिए, सबसे पहला सवाल आप सभी का यह है कि सर Trade Test जो है वो कब होने वाला है। तो Trade Test फ्रेंड्स आपका कब तक होने वाला है, इसको लेकर के बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आ रहे हैं। तो मैंने आपको पहले भी अवगत कराया है और फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो Trade Test के लिए बीस से पच्चीस दिन यहाँ पर मिलते हैं, बीस से पच्चीस दिन आपको Trade Test के लिए मिलेंगे। और फ्रेंड्स, अब आपको किन कैंडिडेट को Trade Test के लिए क्या करना है सारी डिटेल देने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले आपका जो Trade Test है वो मार्च में ही होगा, बिल्कुल क्लियर है कि मार्च से ही आपका Trade Test शुरू कर दिया जाएगा। और हो सकता है ज़्यादातर आप सभी जानते हैं एक सीट पर जो है आठ गुना कैंडिडेट यहाँ पर बुलाए गए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर किन किन डेट में आपका आपका जो है Trade Test के लिए आपको बुलाया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है मार्च से अप्रैल तक भी आपका जो है Trade Test यहाँ पर चल सकता है, क्योंकि इस बार जो है वैकेंसी ज़्यादा है तो मार्च से अप्रैल तक आपका Trade Test यहाँ पर होने वाला है। मान लीजिए आपका जो है बीस मार्च के आसपास लगभग जो है आपका बीस या बाईस मार्च के आसपास आपका Trade Test यहाँ पर स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखना सभी कैंडिडेट। अब देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर जो बात करें कि एडमिट कार्ड इसके कब तक आ जाएंगे, तो एडमिट कार्ड जो है पूरी पूरी इसके जो है चांस है। एडमिट कार्ड मैंने अभी बात की थी, तो आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो मार्च के फर्स्ट वीक में आने के पूरे पूरे चांस है कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो मार्च के फर्स्ट वीक में जारी कर दिए जाएँ। ये पूरी पूरी यहाँ पर जो है संभावना है कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो मार्च के फर्स्ट वीक में जारी हो जाएगा। फर्स्ट वीक तक नहीं आया तो दस, देखिए फर्स्ट वीक में ही पूरा पूरा जो चांस है इसका जो एडमिट कार्ड आपका जारी कर दिया जाएगा। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान देंगे, ये आपका होली से पहले पहले आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे यहाँ पर। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर Trade Test को लेकर के आपका जो एडमिट कार्ड है ये कब आएगा, तो ये मैं आप सभी को बता चुका हूँ कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो मार्च के फर्स्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आप सभी में से बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आ रहे थे कि सर तैयारी कैसे करें। देखिए बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो Trade Test को लेकर के जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है ए, होता क्या है कि आप सभी यूट्यूब पर जाते हैं, खोल करके देखते हैं, अलग-अलग प्रकार के आपको वीडियो दिखाई देती हैं। तो जनरली होता क्या है कि आ, हर कोई संस्था वाला जो है यही चाहता है कि ए, जो I Drdo का कैंडिडेट जो है क्वालिफाई हुआ है वो हमारे पास आ जाए Trade Test के लिए। अब देखिए फ़ीस जो है वो आप सभी देख पा रहे होंगे डिफरेंट डिफरेंट सभी ने फ़ीस रख रखी है। और आप सभी को फ्रेंड्स मैं यहाँ पर अवगत कराना चाहता हूँ, जितने भी कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि तैयारी कैसे करें, कहाँ से करें, और आप सभी देख पा रहे होंगे इस बार कुछ ज़्यादा ही आप सभी के जो Trade Test को लेकर के यहाँ पर जो है सोशल मीडिया पे आपको ये बताया जा रहा है कि इंटरव्यू कैसे होने वाला है, आपसे चार आदमी बैठ, चार जो है आपको मिलेंगे बैठे, इस तरीके से आपसे पूछा जाएगा, ये वाइवा में ये पूछा जाने वाला है, यानी कि आपको इंटरव्यू नहीं होने वाला है। ये मैं आप सभी को पहले ही क्लियर कर चुका हूँ कि आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। वाइवा देखिए, अब वाइवा भी एक तरीके से यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर वाइवा तो होगा। देखिए वाइवा जनरली मैं आप सभी को बता देता हूँ, इस तरीके से आपका वाइवा भी नहीं होने वाला है कि चार जो है आपके जो है टीचर या यहाँ पर जो है मैडम बैठा बैठ के आपसे पूछेंगे। इस तरीके से भी आपसे पे यहाँ पर जो है कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाने वाला है। जनरली क्या होगा कि आप सभी से बेसिकली क्वेश्चन जो कि आपके ट्रेड से संबंधित है, देखिए सभी कैंडिडेट यहाँ पर ध्यान देंगे कि आप सभी के जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर जो अपने अपने ट्रेड से संबंधित जो भी बेसिक नॉलेज होते हैं, देखिए बेसिक क्वेश्चन आप सभी जानते हैं, जनरली जो बेसिक क्वेश्चन होते हैं वो हमेशा जो है आप सभी को जानकारी होगी उस चीज़ की, तो वही क्वेश्चन जो है वो आपसे वही मैडम करेगी जो आपको जो है उससे संबंधित जो है वर्किंग आपकी लेगी, यानी आपसे जो भी कार्य कराएगी वही मैडम आपसे ये पूछेगी कि ये, प्रिय स्टूडेंट इसका जो वर्किंग है थोड़ा सा ये बताइए कि इसका होता क्या है। बस ये जनरली पूछेगा, ना कि आपसे इस तरीके से पूछा जाने वाला है कि आप क्या कर रहे हैं, आप क्या करते हैं, आप कपड़े कैसे पहनते हैं, इस तरीके से कुछ भी नहीं है यहाँ पर। ना ही आपका इतना सीरियसली जो स्टूडेंट को डराने का जो काम चल रहा है कि इंटरव्यू में इस तरीके से पूछा जाएगा, ऐसा ऐसा हो रहा है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं होने वाला है। आप बिल्कुल अपने आप पर जो है विश्वास रखें, आपका सिलेक्शन हो जाएगा यदि आप पूरी तरीके से जो यहाँ पर जो है कॉन्फिडेंस के साथ जो है एग्जाम देने जाते हैं। यदि आप पहले से अपने अंदर डर रख लेंगे तो आप बिल्कुल भी यहाँ पर जो है क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए इस डर को निकाल दीजिए, क्योंकि आप सभी के लिए यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट के यहाँ पर जो है कमेंट भी आ रहे थे कि सर ट्रेड टेस्ट को लेकर के इस तरीके से ना तो आपका वाइवा इस तरीके से होने वाला है, ना आपका इंटरव्यू होने वाला है, केवल नॉर्मल बेसिक आपसे पूछे जाने वाले हैं। जैसे कि मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स को ले लेते हैं हम, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में मान लीजिए कलर कोडिंग है। अब स्टूडेंट से पूछ लिए क्या करेगी, जो मैडम उसको रजिस्टेंस देगी, यानी कि आपने मैडम से कहा कि मैम मुझे इतने कलर कोडिंग का रजिस्टेंस चाहिए, तो वो खुद आपसे ये कहेगी कि आप इसमें से निकाल लीजिए, तो आपको कलर कोडिंग आना चाहिए। अब ये भी पूछ सकती है कि इसका जो रेजिस्टेंस का काम है वो वर्किंग आपका क्या होता है, बस इतना आपसे पूछ लेगी। डायोड पूछ लेगी कि डायोड जो है वो आपका नेगेटिव वर्किंग करेगा या क्या करता है, क्या कार्य करता है, ये आपसे पूछ लिया जाएगा। इस तरीके से ही आपका जो है इलेक्ट्रिकल में जो है आपसे भी से पूछ लिया जाएगा कि एसी मोटर क्या, क्या, क्या एसी जो मोटर है वो आपकी क्या वर्किंग करती है। बस सिंपल सा है, टेस्टर के लिए किसका यूज होता है, इस तरीके से जब आपका इस, इसी तरीके से कॉपा वालों से पूछ सकते हैं। तो इसी तरीके से आप सभी को यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट हैं बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बहुत ही सिंपल है। और यहाँ पर जनरली क्वेश्चन आपसे पूछे जाने वाले हैं, तो इस चीज़ को लेकर के हड़बड़ाहट ना रखें। आप सभी में से बहुत सारे छात्र परेशान हैं कि सर कैसे तैयारी करें, क्या करें। अब देखिए कहाँ पर तैयारी करें, कैसे करें, ये आप खुद डिसाइड करें। आपके अंदर से खुद कॉन्फिडेंस ये बता रहा होगा आपको कि आपको कहाँ से तैयारी करनी है, नहीं करनी है। क्योंकि जितने भी कैंडिडेट हैं, देखिए उन कैंडिडेट को तो मैं कहना चाहूँगा कि फ्रेंड्स आप देखिए जिनने जितने भी यहाँ पर छात्र ऐसे हैं जिन्होंने कोरोना काल में आईटीआई किया है, वो शायद ऐसा हो सकता है कि प्रैक्टिकल नहीं किया हो लैब में, आईटीआई लैब में उन्होंने, तो वो ऐसे कैंडिडेट क्या कर सकते हैं कि अपने आईटीआई टीचर से कांटेक्ट कर सकते हैं। जिस भी आईटीआई से उन्होंने जो है आईटीआई किया है उनसे कांटेक्ट करिए। यदि वहाँ पर प्रैक्टिकल कराते हैं वो, तो वो प्रैक्टिकल आप जो है ज्वाइन कर लें और सात से आठ दिन में जो है बहुत अच्छे से वहाँ पर जो है हर चीज़ का प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखें। अब देखिए, जिन कैंडिडेट को लग रहा है कि बिल्कुल ही नहीं आता है हमें, तो आप सभी की आप सभी ये खुद डिसाइड करें कि आपको कहाँ से करना है, कौन सा कोचिंग आपको सही लग रहा है। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि आपका इंटरव्यू नहीं होगा, बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाने वाले हैं जो जनरली क्वेश्चन होते हैं। और आपसे भी जितने भी कैंडिडेट पहले से ही कॉन्फिडेंस रखते हैं कि सर बिल्कुल इस टाइप के क्वेश्चन तो हमसे आते हैं, जनरली ऐसा हो, हो जाएगा, तो बिल्कुल आप कॉन्फिडेंस आपके अंदर से ये कह रहा होगा कि आप बिल्कुल यहाँ पर क्वालिफाई कर लेंगे, क्योंकि क्वालिफाई नेचर का यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट जो ट्रेड टेस्ट है वो होने वाला है। क्योंकि यहाँ पर उसके जो है आपके कोई नंबर यहाँ पर जुड़ने वाले नहीं है, जो आपका मैं यहाँ पर जो है केवल आपको क्वालिफाई करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन को लेकर के भी बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आ रहे थे कि सर क्या क्वेश्चन भी इसमें पूछे जाते हैं। तो बिल्कुल फ्रेंड्स आपका जो है जनरली यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, बहुत जनरल क्वेश्चन जो कि आपके बेसिक क्वेश्चन होते हैं, जो बार बार आपने एग्जाम में पढ़े होंगे, आईटीआई में आपने वो क्वेश्चन बार बार पढ़े होंगे, बट एक बार जो है आपको अच्छे से रिवाइज कर लेना है हर एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से। हर चीज़ की जो है आपके कंपोनेंट्स हैं, आपके जो है टूल्स हैं, उनकी आपको थोड़ी थोड़ी यहाँ पर नॉलेज रखनी है। ज़्यादा नहीं पूछा जाने वाला है, बहुत बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछा जाने वाला है। समय आपके लिए ज़्यादा वहाँ पर नहीं लगेगा, एक से डेढ़ घंटे में सारा कुछ आपका हो जाएगा। इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखें सभी कैंडिडेट, क्योंकि एक घंटे का वैसे टाइम देते हैं वो, पर एक से डेढ़ भी घंटा वहाँ पर आपका चल जाएगा, तो इस चीज़ को ध्यान रखें। और आपका क्या होता है, ये नहीं है कि आपको अलग अलग बुलाया जाएगा, एक ही ग्रुप यानी कि एक ही ट्रेड के जितने भी कैंडिडेट होंगे एक बैच के, वो सभी कैंडिडेट एक ही साथ बैठेंगे और उनसे एक ही साथ सारा कुछ कराया जाएगा। यानी कि आपको क्वेश्चन कितने रहने वाले हैं, तो आपके जो फ्रेंड्स हैं क्वेश्चन जो रहने वाले हैं वो लगभग आपको यहाँ पर चल रहे हैं कि पंद्रह क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। मेरे टाइम पर जो है पंद्रह से बीस क्वेश्चन थे, लेकिन जनरली आपको पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर मिलने वाले हैं, जिनमें से आपका ट्रू फॉल्स भी होगा, ब्लैंक ब्लैंक भी होंगे और कुछ जो है आपको यानी कि रिक्त स्थान वाले भी होंगे, और इसमें जो है कुछ का जो है आपको डायरेक्टली आंसर भी लिखना होगा। जैसे कि मान लीजिए आपको ये पूछ लिया जाए कि रेजिस्टेंस का कलर कलर कोडिंग क्या है, या फिर आपका जो है कोपा के लिए कोई भी यहाँ पर जो है शॉर्टकट की पूछ ली जाए। इस तरीके से आपसे जो है सभी टाइप के जो है क्वेश्चन, जो भी आपकी देखिए जो जो भी ट्रेड है, बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर आपने जो हमारी ट्रेड से संबंधित नहीं बताया, तो आप अपनी जनरल बेसिक नॉलेज रखें अपनी ट्रेड से संबंधित। ये थे आपके क्वेश्चन की बात कर रहे थे जितने भी कैंडिडेट हैं, ये आपको जो है वर्कशीट मिलेगी, उस पर सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, मेंशन मिलेंगे। ये नहीं है कि आपको लिखना होगा अपने दौरे से, नहीं लिखना होगा, उस पर लिखे होंगे, आपको टिक करना होगा सिर्फ उसमें, और उसमें जो है सिर्फ ये बताना है कि कौन सा जो है सही है, कौन सा गलत है, उसको फिल करना है। इस तरीके से आपको मिलेंगे। वो दो सीट होंगे, एक सीट पे आपको क्या करना है, वो प्रैक्टिकल के बारे में लिखना है, जो आपको क्या करना है, एक जैसे कि आपने प्रैक्टिकल किया अपना, उस वर्कशीट के बारे में जो है आपने प्रैक्टिकल में क्या क्या किया, कौन सा जॉब आपको मिला, उस तरीके से वहाँ पर लिखना है आपने, आपने क्या वर्किंग किया और क्या क्या उसमें यूज़ किया, तो वो चीज़ लिखनी है। और एक वर्कशीट पे आपको क्वेश्चन मिलेंगे, वो आपको फिल फिल करके दोनों को जमा करना है, उस पर अपना नाम डालना है और एक जो है, आपका जो है वो होता है आपका पैकिंग, उसमें डाल करके उस पर टेप मार दी जाती है, उस पर आपका नाम मेंशन रहता है। इस चीज़ को ध्यान रखें। अब देखिए बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे थे कि सर फटर फिटर टर्नर मशीनिस्ट में क्या क्या पूछा गया था, तो देखिए मैं जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर जो है मेरा कॉन्टैक्ट हुआ है उनके अकॉर्डिंग जो है फिटर टर्न टर्नर और मशीनिस्ट में तो लेथ पे वर्किंग होता है आपका, जो कि आपका जो है स्टेप टर्निंग जो होता है आपका, उस चीज़ को लेकर के यहाँ पर जो है देखिए मिलता क्या है कि आपको जो है इस तरीके का जो यहाँ पर जो है इस तरीके से पूछा गया था 2019 में जो है लगभग जो है इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है इस तरीके से जो है देखिए अब बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे थे कि सर यहाँ पर जो है जॉब के लिए तो बहुत कम समय मिलेगा, इस तरीके से ये, ये आपका पूछा गया था, इस तरीके से आपका जो है बहुत कम समय मिलता है। देखिए फ्रेंड्स आप सभी को वहाँ पर जो है जॉब पूरा नहीं बनवाया जाता है। जितने भी कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर टाइम बहुत लगता है जॉब को लेकर और मेल्टिंग को लेकर के जो है कटिंग जो करनी होती है आपको, देखिए उसमें जो है देखिए मान लीजिए आपका एक जॉब है ये है, उसमें केवल इतने हिस्से की कटिंग आपसे कराई जाएगी या आपसे फिनिशिंग कराने के लिए बोलेगा, उसका जो है आकार अलग है यानी कि टेढ़ा मेढ़ा होगा, उससे आप फिनिशिंग करने के लिए आपसे कहा जाएगा, तो वो आपको करना है। आपसे इतना हिस्से का जो है कटिंग करने के लिए बोला जाएगा, तो इतने हिस्से को आपको कटिंग करना है, उसका फिनिशिंग करके दे देना है। इस तरीके से आपको जो है सारा कुछ करना है। उसका डायमेंशन कितना है, कितना एरिया है, कट, कटिंग करने के बाद कितना उसका एरिया रहा है, इस तरीके से जो आपको सारी नॉलेज यहाँ पर रखनी है। ये क्लियर है सभी कैंडिडेट को। तो ये बेसिक नॉलेज है आपका, बेसिक क्वेश्चन वहाँ पर पूछा जाता है, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, ना ही ज़्यादा डिफिकल्ट आपका जॉब यहाँ पर रहने वाला है। तो इस चीज़ को आप दिमाग से निकालने की नहीं होने वाला है। तो बिल्कुल सभी कैंडिडेट यहाँ पर यदि आप कॉन्फिडेंस रखते हैं कि आप बिल्कुल कर जाएंगे, आपने थोड़ा बहुत भी किया है आईटीआई में तो आप बिल्कुल कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं आपका जो है इलेक्ट्रीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स, क्योंकि फ्रेंड्स ज़्यादा जो है मैं आप सभी को यहाँ पर जो है ये काम नहीं करूँगा कि ये भी पूछा जाने वाला है और आप सभी के अंदर जो है वो डर पहले से ही बैठ जाएगा, तो आप बिल्कुल कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अपने अंदर हौसला रखें और विश्वास रखें मुझ पे कि इसी टाइप से आपका जो है एग्जाम में मिलने वाला है। ट्रेड टेस्ट, स्किल टेस्ट कोई बड़ा लंबा चौड़ा नहीं है, ये बहुत ही सिंपल तरीके से Drdo कराता है, इसीलिए इसको जो है लीक नहीं किया जाता है। इसीलिए आप सभी देख पाएंगे आपको कहीं पर भी जानकारी इसकी नहीं मिलेगी, क्योंकि जनरली बेसिकली क्वेश्चन जो आपसे यहाँ पर पूछे जाते हैं।
अब देखिए होता क्या है कि अब, अब यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे इस बार जो है कैंडिडेट इन्होंने कम बुलाए हैं तो उसके अकॉर्डिंग मेरिट अच्छी बनने वाली है, क्योंकि उस टाइम पर जो है आप सभी देख पा रहे होंगे बारह गुना कैंडिडेट थे, तो उस टाइम पर तो बहुत लड़के बाहर हुए थे, लेकिन इस बार जो है आठ ही कैंडिडेट जो है वो एक सीट पर फाइट कर रहे हैं। इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो फ्रेंड्स आप सभी को मैं पहले भी अवगत करवा चुका हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स का भी और वेल्डर का। वेल्डर वाले कैंडिडेट क्या है, आपको वेल्डिंग अच्छी से आनी चाहिए, आपको जॉब जो है वो जॉइंट करने के लिए दिया जाएगा, ज़्यादा बहुत लंबा चौड़ा आपको काम नहीं करना है, बहुत सिंपल सा काम होगा, उसमें भी आपको क्वेश्चन भी लिखने होंगे और आपको जो है वो तो मैं आप सभी को बता दूँ, वो तो सभी को करना होता है कि आपका जो प्रैक्टिकल जो आपने किया है उसकी वर्किंग लिखनी होती है, क्या क्या यूज़ किया, कितना उसका डायमेंशन था, इस तरीके से जो है आपको यहाँ पर लिखना है। इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कलर कोडिंग, आपका सोल्डिंग आयरन अच्छे से आना चाहिए, कंपोनेंट्स आना चाहिए, टाइमर 555 आपका होना चाहिए और नॉन इन्वर्टिंग इन्वर्टिंग जो आपको जो 741 है वो होना चाहिए और कैपल जो आपका जो होता है क्लैंपिंग सर्किट जो है वो, ये सारे जो है इंपॉर्टेंट जो आपके जो हैं उस तरीके से आप इलेक्ट्रॉनिक्स में आईटीआई वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उनसे कहूँगा कि यदि आप जिस भी आईटीआई से किए हैं वहाँ जा कर के जो है एक दो दिन प्रैक्टिस ज़रूर कर लें। मैं मानता हूँ कि आप पाँच दिन में यदि अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं कहीं पर भी तो आपको बिल्कुल अच्छे से नॉलेज हो जाएगी। यदि आपको कलर कोडिंग नहीं आती है तो कलर कोडिंग के लिए आप यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो डले हुए हैं, आप जा कर के जो है चेक कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन वाले आप सभी को डेल्टा स्टार डेल्टा कलेक्शन आना चाहिए, स्टार डेल्टा जो कनेक्शन है वो आना चाहिए आपको, मोटर की आरपीएम निकालनी आनी चाहिए आपको। इस तरीके से जो आपसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाने वाला है, इस तरीके का आपका प्रैक्टिकल होने वाला है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आपको सीरीज कनेक्शन आने चाहिए, आपको लाइन अर्थ लाइन कौन सी है, फेस लाइन कौन सी है, ये सारा जो है आपको अलग अलग यहाँ पर आना चाहिए। तो ज़्यादा यहाँ पर डिफिकल्ट नहीं होने वाला है। जितने भी कैंडिडेट परेशान है कि सर क्या क्या पूछा जाने वाला है, तो बहुत नॉर्मली बेसिक यहाँ पर आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ज़्यादा हड़बड़ाहट नहीं होना है, क्योंकि आप सभी देख पा रहे होंगे यदि आपको लग रहा है कि आप कर पाएंगे तो आप बिल्कुल भी आपको जो है यहाँ पर स्किल टेस्ट की आवश्यकता नहीं है। यदि आपको लग रहा है कि स्किल टेस्ट कर लेते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है किसी भी संस्था से कर सकते हैं या फिर किसी भी आईटीआई से जाकर के कर सकते हैं और टीचर की मदद ले सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है अब देखिए यहाँ पर जो है बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि आपका जो ड्राफ्ट मैकेनिकल कोपा, कोपा की बात करें तो फ्रेंड्स जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर कोपा ट्रेड से हैं, सर कह रहे थे कि एक देखिए मेरे पास कुछ गर्ल्स ने भी यहाँ पर कमेंट किए हैं कि सर कोपा में क्या पूछा जाता है। देखिए आपको शॉर्टकट की आनी चाहिए, आपको पीसी पर पीसीबी पर जो है आपको वर्किंग करना होगा, तो उसमें क्या करना है, आपको फाइल बनानी, एक्सेल में थोड़ा वर्किंग आना चाहिए। उसमें क्या है आपको जो है ईमेल जो है अटैच करना आना चाहिए, मर्ज करना आना चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखना है, वर्कशीट निकालनी आनी चाहिए। ये चीज़ जो है बहुत ही बेसिकली चीज़ है, ये आप सभी ने कोपा में की होंगी बहुत सारे कैंडिडेट ने। तो इस तरीके जो है आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। ये हो गया आपका कोपा से संबंधित, ज़्यादा हार्डली क्वेश्चन यहाँ पर नहीं पूछा जाने वाला है, उससे कोपा से संबंधित बेसिकली क्वेश्चन होने चाहिए। ड्राफ्टमैन मैकेनिक की बात करें तो इसमें जो है आपको ड्राइंग करना होगा। देखिए कोई भी ड्राइंग यहाँ पर तैयार करना होगा। देखिए अब ऑटो कैड को लेकर के कुछ कैंडिडेट कह रहे थे कि सर कौन सा ऑटो कैड इस्तेमाल होगा या पर या पेपर शीट पे करना होगा। देखिए 2019 की बात करें तो पेपर शीट पर भी पर भी आपका जो है जो है ड्राइंग आपको बनाने के लिए दी गई थी, लेकिन इस बार आपको मैं बोल नहीं सकता कि ऑटो कैड पे आपका जो है करना होगा या कैसे करना होगा, बट आपको जो है बहुत ही सिंपल जो है आपको ड्राइंग बनाने के लिए दिया जाएगा, क्योंकि आपका वर्किंग जो रहेगा वो डीआरडीओ में वो उसको लेकर के ही रहेगा कि ड्राइंग को जो है आपको किस तरीके से जो है अलग पार्ट करना है, एक ड्राइंग का दूसरे ड्राइंग से अलग पार्ट, ये यानी कि एक हिस्सा किस तरीके से आपको निकालना है, ये इस तरीके से आपको करना है। तो जितने भी कैंडिडेट हैं तो इस चीज़ को लेकर के बिल्कुल भी परेशान रहना है कि आपका जो स्किल टेस्ट कैसा होने वाला है। यदि आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं, आपको बिल्कुल यहाँ पर जो है आप कोचिंग नहीं जा सकते हैं, या फिर आपको लग रहा है कि आपने आईटीआई में सीखा था उसके अकॉर्डिंग आप अच्छे से यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है यूट्यूब पर भी आप जा करके बहुत सारी वीडियो डली हुई हैं, आप सभी उसके अकॉर्डिंग भी तैयारी कर सकते हैं। अब देखिए Trade Test की बात करें, कारपेंटर, मोटर मैकेनिक, आपका जो है अदर, तो आप सभी यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट हैं, देखिए मैं आप सभी से ये कहूँगा जिन पोस्ट के बारे में थोड़ा बहुत भी मुझे यहाँ पर जानकारी मिला उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको यहाँ पर जो है बता दिया है। अब देखिए ये जो ट्रेड है, आप सभी जितने भी और अन्य ट्रेड हैं, अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग जितने भी कैंडिडेट हैं, जो भी आपने आईटीआई में पढ़ा है, जो प्रैक्टिकल आपने आईटीआई में क्या किया है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर बेसिकली नॉलेज ज़रूर रखें, क्योंकि जनरली बेसिक यहाँ पर नॉलेज आपके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाने वाले हैं और वही आपका जो है Trade Test होने में होने वाला है, जो आपकी ट्रेड से संबंधित है, कोई बाहर से क्वेश्चन नहीं पूछा जाने वाला है। तो ये था सभी कैंडिडेट को, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप सभी जो है अच्छे से समझ पाए होंगे यहाँ पर जो है कि अब देखिए मैं वीडियो क्यों नहीं डाल पा रहा था दो दिन से, कि तबीयत थोड़ी सी सही नहीं है, यहाँ पर जो है प्रॉपर तरीके से मैं आप सभी को वीडियो नहीं डाल पाया हूँ इस तरीके से, और फिर भी मैंने आज कोशिश की है कि आप सभी को यहाँ पर ये वीडियो प्रोवाइड कर पाया हूँ। यदि फिर भी आपकी कोई क्वेरी है, आप सभी में से बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो बाकी में ही बहुत कुछ जानते हैं, तो फ्रेंड्स आपको बिल्कुल भी यहाँ पर जो है ज़्यादा स्किल टेस्ट लेने की आवश्यकता नहीं है। बट जो बिल्कुल भी यहाँ पर जो है कोरोना काल में आईटीआई किए हुए हैं, उनसे कहूँगा कि आप जो है या तो फिर आईटीआई वाले अपने टीचर से संपर्क करें, वो क्या करेंगे कि आपको प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली भले ही वो कुछ आपसे थोड़ी बहुत भी यहाँ पर जो है फीस ले लें, लेकिन उन कोचिंग संस्थाओं से आप बच सकते हैं। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखें। और जनरली जो आपका जो आईटीआई में होता है प्रैक्टिकल, वही आपको प्रैक्टिकल वहाँ पर भी देखने को मिलने वाला है। तो इस चीज़ को ध्यान रखें, ना तो आपका इंटरव्यू होने वाला है, ना आपका वाइवा होने वाला है, केवल आपसे बेसिक नॉलेज के क्वेश्चन आप यहाँ पर जो है आपसे एक दो क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखें सभी कैंडिडेट। तो फ्रेंड्स ये था आपका जो है आज का जो वीडियो था, और ये वीडियो काफ़ी लेंथी हो गया है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप सभी अच्छे से समझ पाए होंगे। यदि फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप सभी कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलता हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।